सूरस सहर के पांडेसरा इलाखे में बार के पानीन से किस तरह की वर्बादी हुई हम आपको तस्वीरे में दिखाने से पहले आपके जगे हम दिखा देते हैं ये सीता नगर सुसाइटी की तस्वीरे हैं और सीता नगर सुसाइटी के एक घर के बाहर का ये जो आप जगे देख रहे हैं इस सुसाइटी की सबसे उची जगे है जहाँ पर जितने लोगों हो सका अपने पहुच कर यहां पर जान बचाई थी और बागी सुसाइटी की जितने भी घर थे सभी पानी में पुरी तरह से यह देखिए यहां पर एक परिवार रहता है और उसका जो घर का फ्रीज था वह पानी में खराब हो गया है पानी बढ़ने से और परिवार ने फ्रीज को बाहर रख दिया है इस घर के अंदर के द्रस्टी दिखा दें आपको तो चली हम आपको दिखा देते हैं किस तरह से इस घर में पानी घुसा था और पानी की चलती क्या कुछ बरबाद हुआ था इस घर में आप देखेंगे कि जो कपड़े थे घर के पहनने ओड़ने वाले वो सब इस तरह से भीगे हुए हैं फिलार उनको सुखाने के लिए रखा गया है और यो आप टीवी देखे मेरा नाम संदीव कुमार गुपता है मेरे घर में पानी सुबा तीन बज़े से बारिस हुआ तीन बज़े के बाद बारिस हुआ तो जैसा जैसा दिन डलते गया वैसे वैसे सुबा होई सुबा होने के बाद साथ साथ बज़े का टाइम था साथ बज़े मेरे घर में पानी थोड़ा आने लगा जैसे साथ बच्केड़ मीनट हुआ है, उसके बाद मेरे घर में पानी यहां तक हो गया, उसके बाद हम लोग अपना सरसमान जैसे तरीके से रखना था वैसे रखके थामे हुए थे हमारे घर में कोई सुब्द्या है नहीं रखने वाली हम अपने घर में जैसे जहां रख पाए रख पाए नहीं जब तक जब हमारे यहां तक नाटे तक पानी आ गया तो उसके बाद हम लोग अपना समान छोड़ चाड़ के जो मेरा टीवी फिरे है ना हमारे सामने रोट का सुब्दा है ना हमारे मुंसिपाल्टी वाले आते हैं वो लोग भी हमारे वाद दवा का कोई छिड़काव नहीं करते हैं ना हम लोग का कुछ सुनते हैं सर हम गरीब आदमी है हम कुछ कर नहीं सकते हैं सर हम कुछ किसी का कर भी सकते नहीं है हम के सामने को लाइट पानी का वे वस्ता कुछ भी नहीं है किस तरह से आपने बच्चों को समाला बच्चों की जान बचाई तो पानी तो बहुत लेकिन जब पानी बहुत तो पानी में है तो खड़ा था में लोगों का ही निकालकर हम लोग दूसरे के रूम पर गए थे और बाकि पूरा सब खराब हुग गया जी। जी तरह से इस परिवार ने हमारे साथ अपना दर्द बयान किया हा कि किस तरह से जो बाल का पानी था उन खाडी का पानी है अचानक बढ़ गया और यहां जितनी लोग घर हैं उसमें पानी घुज गया और देखिए यह नाला है फिलाल सांतर रूप से बह रहा है लेकिन इसी नाले ने उफान मारा था और उफान के चलते यहां के जितने भी घर है सभी के घर को डुबो दिया था ए सब चल चुके हैं पानी सब्सक्राइब को तुमें कुर्सी पर लुटा है खड़ी हो गयरा सभी अब क्या करें कहां पर रख सकते हैं पानी सार पानी ऐसा आया है कि दो मिनिट भी नहीं लगा हम लोग सिर दूद लेक लेने नाके गया नाके से आते आते पानी रूम में खटिया बैड जो भी था सब भीख चुका है इस तरह से बच्चों को कुर्सी पर लुटाया गया है बच्चे कुर्सी पर लेटी हो निजना आरे आपको क्या कुछ तक्लिफ है हो ही इस पानी की वज़े से आप यह हुआ कि मेरे बच्चे को भी सर्दी खासी हो गई हो भी दुखो हम लोग रात पर सोए नहीं पानी की वज़े से यह सब कपड़ा भीग गया हम लोग देखो इस वी अपने बेड कुर्सी पर सुलाए उपने अब आख जो अलुब यह जो अब बचा था दोके सब रखा हूं क्या करों कि सब पूरा बार्जे से सपानी गिर रहा है कि दूसरे घर की आमने तस्विर आपको दिखाई है और यहां भी वही नजारा है जो बाकी घरों में है इसी तरह से और भी द्रस से मापको दिखा दें अब आपको दिखा देते हैं किस तरह से यहां पर अभी फल्की बारिश भी शुरू हो गई है और हम आपको बदाए हैं और और बंदे हैं आप बताई कि किस तरह से यहां पर आपको पता तक नहीं चला कपड़ा, विस्तर, सौट सर्केट, टीबी, सब नुकसान हो गया सर, सब के सब दीख चुका है एक मिनट का भी टाइम नहीं मिला सर, किसी को भी यहां से लिकलने तक का मुका नहीं मिला सर, और अभी तक सर, यहां पर यह भी इतना कचड़ा, इतनी गंदी की कोई यहां पर सम पानी ने लोगों के घरों को बर्बाद कर दिया है, और हम आपको दिखा दें, क्यामरा में से को रस्ता बता दीजिए, यह तस्वीर जो आप देखेंगे ना, यहां पर कोई भी सड़क का नामों निसान नहीं मिलेगा, और इस तरह के लोग आरोप लगा रहे हैं कि महानग इस तरह की सुचता है, उवी आप देख सकते हैं। और यह पूरी सीता-षाडम हजारों लोग रहते हैं, जो खाडी के पानी की वज़े से उनके घरों में नुक्सान पोचा है, अब लोगों की यहां तक जो मांग है कि सरकार उन्हें कहीं कुछ राहत पोंचाए, ता कि उन झाल झाल